हेलो एबरीवन असलाव अलेकुम वेलकम बैक टू माइ चैनल आज हम बनाने वाले हैं चिकन चीज शाही रूल जो मोस्टली हम वेडिंग्स में खाते हैं केटर्स के थू या फिर हिंदी में कहलो भट्यारे के थू जो आती है गैदरिंग में या फिर वेडिंग्स में हम मंग चीज रूल बनाने के लिए हमने लिया है हाफ केजी बोनलेस चिकन उसे चोटे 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 पीसेस में कट कर लिया है अब हम इसमें डालेगे पाच हरी मिर्ची वन फोद टी स्पून ब्लैक पेपर काली मिर्च पाउडर हाफ टी स्पून चिली फ्लेक्स हाफ टी स्पून मिक्स्ट हर्ब्स या सीजनिंग मार्केट में इजी ली एविलेबल होता है अगर आपके पास यह भी ना हो तो आप औरिगानो भी डाल सकते है अगर इसकी कॉंटिटी बढ़ाना चाहे तो आप कर सकते है नमत आपके हिसाब से अब इसे सब हमें मिक्स करके पीस लेना है ग्राइंड करना है इसे थोड़ा स्पून से उपर नीचे करना होगा यह देखिये फ्रेंड्स हमारा चिकन ग्राइंड हो चुकर देखिया अच्छे से अब इसे हम एक बोल में ट्रांसफ पर हम एक बोल में ट्रांसफर कर लिया है अब हम इसमे डलेगे वन टेबल स्पून बतर आपके जरब होगतना सakt है या ऑईल अबयान होगतनी तो इसमें मिक्स कर लेग डिजिग अगर आपके मिक्स कर लेग기는 यह मिक्स हो गया अच्छे से अब हम रोल बनाने का प्रिपेरिशन स्टार्ट करते हैं यह देखिए फ्रेंट्स मैंने एक बटर पेपर लिया है आप इसकी जगह प्लास्टिक रैप्स भी होते है या फिर आपको प्लास्टिक कोई और है जो यूज कर सकते हैं तो आप ले सकते हैं इस पर मैं फॉर्स्ट ऑईल लगाऊंगी इतना पॉशन लेना है और इसे हम यह रखेंगे बीच में और इससे प्रेस करेंगे अब हम चीज स्लाइस लेगे मैंने ब्रिटानिया का लिया है आप कोई भी ब्रैंड यूज कर सकते हैं मैं इसका हाफ लोगी यहां रखेंगे ऐसे इसमें मैंने अपना एक प्रेस्ट डाला है जो की है मोजरेला चीज जो मैं इसके साथ पीछ में रखोंगी इसे ऐसे प्रेस करते जाएंगे स्लोली इसके कॉर्नर से भी हमें जॉइंट कर देने हैं जहां से आपको ऐसे लगे कि यह फिलिंग थोड़ी कम लग रही है चिकन की तो वहां पे आप उसे फिल कर दें ताकि फ्राइग करने में चीज बाहर ना निकले यह देखिए हमारा चिकन चीज शाही रोल रेड़ी है अब इससे हम सबसे पहले ब्रेड क्रम में लगाएगे अब इससे साइड में रख देते ऐसी हम बाकी सारे कर लेगे अगर आपको ऐसे लगता है कि चिकन साइड से बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा है तो उसे निकाल सकते हैं अब बड़े बड़े रोल्स बनाने तो आप उसे रहने दे सकते हैं यह देखें फ्रेंड्स हमारे चिकन चीज शाही रोल्स देखें कर ऊँटिया है यह दो लेटी हो चुके है मैंने नाइन पीसिस बनाया है उसमें और इसे में अंडे में कौट आपके रोंगे अगर आप पहले अंडा कोट करके देन ब्रेड क्रम लगाकर फिर उसे व्यक्रम कर देखें बट जो हम शादियों में खाते उसमें बाद में अंडा लगाके फ्राई किया जाता है तो मैं उस तरह बना रहे हूँ अंडे में हम थोड़ा से नमब डालेंगे इसे फेट ले यह देखिए मैंने कड़ाई रख ली है तेल गरम हो चुका है अब मैं इसमें एक एक करके रोल्स डालूँगी और मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसे फ्राई करूँगी अब इसे मैंने पलट लिया है अब में आपको कट करके बता हूंगी यह देखिए फ्रेंड्स हमारे चिकन चीज शाही रोल रेड़ी है अब एक मैं आपको कट करके बता हूंगी लग रहे है ना काफी चीजी इसमें मैंने अपना एक ट्विस्ट दिया था जो कि हैं मोजरेला चीज भी आड़ कर दिया था नॉर्मल चीज प्रोसेस चीज स्लाइस के साथ यह काफी अट्राक्टिव है प्लस बहुत ही टेस्टी है आप भी इसे ट्राइ करिएगा और अगर आपको मेरी यह रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरी इस वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चानल को सब्सक्राइब करिएगा फिर आऊंगी नेक्स्ट न्यू रेसिपी के साथ तब तक के लिए Allah हाफिज बाबाए